हलो नमस्ते वलकम तो मैथ अडिक्शन रो यो वीडियो मा हमें डिस्कस गरने साओं नेपाल राश्टर बैंक को एसिस्टेंट टू को सेकेंड पेपर को लागी इंपोर्टेंट टॉपिक डिस्काउंट एंड कमिशन को पार्ट तू पार्ट बनमा हमें एकई सिम्पल कोईशन रो इसकेंड गरी शकेंगा थीयों होफ तबाइ लेकत केयो वीडियो उपनी पके बनी हरने बएको वेखो elector यो यस कीणियो इस वीडियो मा हमें केहि नया रो इंपोर्टेंट कोईशन रो कोच्यर साओ फेरी गरने साओं सो विदाउट वेस्टिंग मस ताइम, लेस्ट गेट स्टाइट। क्वेशिन नूम्बर वन, एवटा सामान 20% छूट पची रूँ 1000 मा कीनियो, येदि 10% मात्री छूट भए को भए ते सामान लाइ कती तीर्णू पर्ने थियो है दा। सो ये लेक्की बंदेशा बंदाइरे कुने येवटा सामान होला, तेव सामान को कुने येवटा निस्चित अंकित मुल्ले होला, जहानी र छूट को कुराँशा त्याहनी र अंकित मुल्ले तपाइले, इमाजिन या सपोस गरणने हुँँचा है, सो मानों हमले के गरें बंदाइरे, अंकित मुल्ले या माक प्राइज लाइ एक्चिन गो लागी रुपीज एक्स बनेर सपोस गरें वाईदा, सय मानेर बनी गरनना सक्किन च, और यानेर तपाई वेरिबल एक्स मानेर छूट बनने चीज हमेशा माक प्राइज मा लगाएं च या माक प्राइज मा दिन च, यह कोरा हमेशा खाहाल गरननु अला, सो डिस्काौनट प्राइज धिये कुझहा है, सो जबहा हमेशा माक प्राइज बो publi के दिस्काउंट प्राइज ऊंचा घटाऊं टेस पसी आमरो उ लेकदारी 20% मातर लेकेरो पूगदाना 20% of mark price X वने रहा इसे रहो लेकन पर साइदा बराबर X minus 20 percentage वने को 20 by 100 हो 20 by 100 वने को 1 by 5 हुन्च तेसली यो total value X by 5 हुन्च यो 5X बाट X गटाउं दाहरी 4X बागीरा आँच तो 4X उपन 5 इसको selling price निसक्यो अब क्वेशनली की बंचा मं दाहरी यो जुम 4X by 5 आया को सा ये value वने को 1000 बराबर हो है दा तो आमी लेकना सक्सा हूं 4X by 5 जुन हमले निगाले हूं यो वने को के बराबर हो 1000 बराबर हो तो इदी येसला आमले cross multiply गरियों होने 5 into 1000 5000 बहाल चार और तेला चार ले भाग गरने हो तो X बराबर 5000 परसेंटेज मात्र चूट दीने सो 1250 को फेरी 10 परसेंटेज कालकुलेशन तो योंज आमरो बारसेंटेज परसेंटेज कालकुलेशन 1550 माइनस 10 परसेंट अब 1250 निकालनू बहाए बने 125 आयल से यो सो 1250 वोड़ा 125 गटाउन यो हो बने रुपीज 1125 1125 येई इसको आंसर हो गाई ता Q2 मा एवटा घडी को अंकित मुल्ले अंकित मुल्ले बनाले माक प्राइज या लिस्टेट प्राइज रूप 5000 राखियेको थियो सो घडी मा 15% छूट दी 13% भैट लगाऊँ दा 100 को मुल्ले कोति होंचा ओके सो हामिसां केस बंदारी येवटा घडी चा जसको माक प्राइज सबसे पहला हमले इसमा डिस्काउंट दियों सबसे पहला डिस्काउंट दीनु भास तबाइले डिस्काउंट दी सके बसी सेलिंग प्राइज आऊँसा त्यों सेलिंग प्राइज मा तबाइले के गरने हो भैट लाई जोडने हो इसरे हामी योवाला प्रस्टनाल है सौल गरने सां माक प्राइज वोट डिस्काउंट ल discount percentage कती पाया वंदार 15 percentage discount पाऊन बास सो यह पड़ा हमें selling price निकालना सक्षाँ तर यह selling price कस्थो बंदार before bat बाला हो, bat लागनु बंदा पुर्वा को selling price होयो कसरे निकालनी mark price बाट discount percentage लाइग गटाउन होंचा 15 percentage of 5000 हम लेग गटाई दिने हो यह गटाउन दाहरी इसको एंसर होंचा 5000 minus 15% of 5000 निकालनु बहुया बने यह पसाड़ी को दुईटा 0 यानि रको 100 ले कार दिने सा 15 इन्टू 55 पसाटर होंचा सास से पसास उनाउसा रब 5,000 बंदा सास से पसास गटाई दिनी हो बने हम रो एंसर आउसा यह पसाड़ी राचा हमरो SP 4,250 प्लस 13% of 4,250 या डायरेक्ली एक से 13% of 4,250 निकालनु बहुया बने होंचा सो यह पाँ हमरो 4,250 प्लस 13% बनना ले 3,200 गुणा 4,250 यहला हमी सिंप्लिफाई गर साँ 4,250 प्लस यो जीरो रा यो जीरो क्राड़ दिनुस एक सपसाड़ी 13 into 42 गरे रा दस ले भाग गरनु बहुया बने तपाईको आउसर आयाल से S मा 5,52.5 बने रायाल से रांतिम मा येदी हमली यह दुलिटालाई जोड़ दिनु बने विची 4,250 मा 5,52 जोड़ दिनु उन्च बने यो बयाल सामरो 2,5,5,10, 5,27,8, 4,802.50 यो तपाईको आंसर हो हैता सेलिंग प्राइस आफ्टर वैटो येसरी हमली येक्वेशन साल्व गरने वाईता क्वेशन नम्बर 3 एवटा रेडियो को अंकित मुल्ले मा अंकित मुल्ले बनना ले फेर इते ही मा प्राइस 15% छूट दी 10 परसेंटेज भैट लगना दा सोको मुल्ले रू 4,665,4675 पूग्यो भने अंकित मुल्ले कती होला कती रखम छूट दीएचा कती रखम भैट लागेचा सब चीज निकालने आम लेदा अगी वाला बंदा अले गती फरको अगी वाला क्वेशन मां हामलाई मांक प्राइस दीएगो थे हो यसमा आमलाई दीएगो चाहे न सो सबसे पहला तपाई मांक प्राइस लाई एक्स बने र सपोज गरनुँँँच रपाईलो काम हमेशा छूट को हूँँच तो दिस्काउंट परसेंटेज है याने रो 15 परसेंटेज हो यहां हमले मांक प्राइस ओड़ोक परसेंट गताउनी हो श्यां हो तर यह स्प कोस्त होँँच बहाट पूर्वाको थे हो नेपाढल मासरा लेगिन सबहाट पूर्वा को स्प इंग्रिसमा एसप बिफोर बेर simplify गरनो वाला 53 जा 520 जा so yoo 3x by 20 उन से यता वाला हिस्सा अब यो 20x बोड़ा 3x कोटाया विचे 17x बांकी रोयो by 20 यो सामिसां गाई तो SP before bat अब इसमा तो बाईले 10% भाट जोडनो बाचा so अब या निकालचों हामी SP after bat बने रा निकालचों so SP after bat is equal to यो 17x by 20 प्लस 10 percentage of 17x by 20 ये निकालचों हामी is equal to ये ला एके चुर लेगना साखी नचा यो दो टाला ये तपाले जोडनो बहे बने अब यो 17x by 20 बने को 100% आफे मासा 100 मा 10% आफे मासा जोड़नों हामी so ये एक से 10 percentage of 17x by 20 डारेक्ली ये सरी calculation गरनना साखी नचा अनि यो 0 रर 0 हामले काड़ने हो तेस बसाड़ी और वेसमा काड़ने लाइक केई चे न सत्र इंटु ग्यार गरने हो सत्र इंटु ग्यार ये दि गरदे होने होने एक साथ अलग साथ प्लस एक आट एक से सतासी होने चे यो so 187x divided by 20 इंटु 10 200 हुना आए वही त अब प्रश्ण अनुसार जुन तपाईले यो अन्तिम निकालनो भादच 187x open 200 S को वैल्यू बने को 4675 बराबर हो ता याँ वड़े ये दि आमले x निकालने होने प्रोस मल्टिप्लाई गरननो भादच यहले 4675 गुणा दुई से डिवाइड़ेड़ बाई 187 रही दी तपाईले क्यालकुलेटर बड़ निकालनो भाए वहने डायरेक्ली तपाई आंसर पाऊनोंच 5000 बने रही दो एक्स को वैल्यू साइ 5000 भा एसको मतलब अब आमले येदी लेखनू परेवने ए नमबर मां मार्क प्राइस सोदेगो थियो मार्क प्राइस होने को 5000 रुपया हो अंकित मुल्ये 5000 बी मा आमलें सोदेगो थियो छूट को रकम निकालनों सो डिस्काउंट कतियो 15% हो 15% पर्सेंट और मार्क प्राइस 5000 को 15% निकाल दिनो वह वहने सास से पसास इसको आंसर आ है आल्चो ये रुपीज 750 डिस्काउंट भा C मासा है हमलाई VAT को रकम निकालनों परने सा कती VAT लाया को चह अबने रहा जो यदे हमले SP before VAT निकाले हुँ SP before VAT निकाल राहेरी तबाईले यो 5000 बट शास से पोशास गड़ाई दिने पोड़ सा सो 5000 बट शास से पोशास यदे हमले गड़ाई दिने हो गने यहाई आलच 4,250 योज उन पईशाच चा एसमा हमले 10% भैट लगाया को हो सो भैट को रकम सो देगो सा SP आफ्टर भैट सो देगो है न भैट को एमाउंट सो देगो है ता सो भैट को एमाउंट बराबर 10% अफ 4,250 योज उन चा आमरो 425 रुप्या आईता येसरी हामले ये क्वेशन लाई सौल बढ़ना सक्साँ इजी सा खासे गारो साइना एक चुड़ी हरनो लाईता राम रसंगा क्वेशन नमबर 4 कुने बस्तु को अंकित मुल्ले रू 28 से थियो जुन क्रय मुल्ले को 40% बढ़ी थियो 20% सूर दी बेचे मा कती प्रतिशत नापा होला ओके येले की बन्दी सा बन्दारी कुने बस्तु को अंकित मुल्ले रू 28 से थियो अंकित मुल्ले बन्दाली माक प्राइज दिये गुशा तवा येलाई थास है ना सो मानो सीबी ला एकस इनुबला आगे आमले एकस बन्देऊ सो एकस बन्दा 40 पर्षेंट बड़ी के रहे चेता माक प्राइज रहे चेता सो आम्य ये चरे लेगना सक्षां एकस बन्दा मतलब प्लस 40 पर्षेंट अफ एदी हामले गरे ओने ठेक कई कानीर पुगिन चेता 28 रुपया अथवा माक प्राइज मा पुगिन चेता सो आब एकस ब्लस 40 पर्षेंट लाई सिंप्लिफाई गरदा हैरी 40 पर्षेंट बनेगो 2 बाई 5 उन्च है 22 जा 25 जा गर निकालनो वाला 2 बाई 5 एकस बो बरावर यो 28 जा अब या निरा 5 एकस प्लस 2 एकस गरदा हैरी 7 एकस बो 7 एकस बाई 5 बरावर 2800 बो अब यो साथ ले 284 पर्षेंट कारद में आमले 5 इंटू 4 बीस बो मतलब एकस बरावर 2000 रुपया रहे चा सो सीपी निकालना मा सफल वाला मामी कोश्ट प्राईज 2000 रुपया रहे चा अब या सपसी यहले के बन्देशा बन्दारी 20 पर्षेंटेज छूट दी तबहले बेशनु बाचा सो यह दिडिसकाउंट को पर्षेंटेज 20 पर्षेंटेज राखने हो वने हमरो सेलिंग प्राईज बिक्री मुल्य कती हुँँचा माक प्राईज मतलब 28 से माइनस छूट को पर्षेंट 20 पर्षेंट ओफ माक प्राईज अइता सो यह बयाल सा हमरो 28 से माइनस 20 पर्षेंट वनना ले एक बाई पांच इन्टु 28 से बराबर यह उंच अठाई से माइनस 5 ले 28 से ले कार्दा हेरी 55 जा 25, 56, 30, 5, 68 आओछ 8 से माइनस 5, 60 भो यह अठाई से वड़ा 5 से गटेवची 23, 23 वड़ा शाट्य अज काम गरदिनू स्थो 24 रुपया निसकिराच आमरो ही त लो यो चाही की हो आमरो SPO यो हामरो के हो यता पट्टी को CPO तो CP SP बन्दा कॉम छा अथवा SP CP बन्दा बेशी छा तो जाहिर कुरा हो नाफा भगे को अला profit means SP-CP तो SP बने को 22-40 माइनस CP बने को 2000 तो कती रुपया नाफा भगे को रहे चा तो यानीर 24-40 रुपया तो याता परसेंटेज मा निकालने हो so profit percent बराबर कुल नाफा डिवाइड गर दाहेरी CP ले डिवाइड गरने 2000 ले रगगुणा गर दाहेरी 100 ले गुणा गर दिनोंच so 0000 काट्य दुल्टा औनी यो 20 ले 244 ले काड़ दाहेरी 12 हुना होच एसको मतला 12% चाई नाफा बहएको रह जाईत यो हो यो प्रोशनालाई solve गरने तरीका हो तबाईले बुजनुबहएको होला question number 5 कुने बस्तु को क्रय मुल्ले क्रय मुल्ले मननाले CP रूच 4,000 थियो so CP आमलाई दिएकुच रुपीज 4,000 गीवन लेग दे जाऊं त्यो बस्तु को अंकित मुल्ले निकालनों होच आमले एसमा मार्क प्राइज चाई निकालने हो question मात चा जसमा 20% छूट दीदार so discount percentage चाई 20% चाई औनी 20% नहीं नाफा होँच so profit percentage बनी कोथी 20% नहीं चा है और पहिला तो तब रिलेशन बुजनू सही न मार्क प्राइज वट डिसकाउंट परसेंटेज येदी हमले घटायों गने एस वट के निकालना सकीन सा selling price निकालना सकीन सा CP मा profit percentage जोडने हो बने एस वट वट के निकालना सकीन सा selling price निकालना सकीन सा तो दो इटा selling price की उनुपर सा बराबर उनुपर सा ये हमरो ये question solve गरने टेकनीक हो एत सबसे पहला mark price रडिसकाउंट को प्रयोग गरर selling price निकालनी तेस पसी CP रप profit percentage को use गरर selling price निकालनी तो दो इटे selling price ला हमी बराबर देखाई दिन चाओ रत्या वडर तभाई को X को value या mark price आयाल सा ये सरीने गरने वाला पहला mentally solve गरने हो तेस पसाडी तभाई easily आखनो copy मा लिखना सकनोंच सो mark price बराबर X वडर चालो गरें हमली सबसे पहला हमली इसमा discount दियों discount को percentage 20% तेस बराबर selling price हमरो होंच X minus 20 percentage of X वणने होंच ये बराबर X minus X by 5 वणच रो simplify गरे वची 4X by 5 वणच पहलो selling price आयो तर X को फार्म मा आये होंच तेस पसाडी आमे संग CP चा CP वणने को 4000 हो रा आमे संग profit को percentage चा तेव वणने को 20% हो ये दुविटा को use गर रहा SP निकालना सकींच कसर निकालने 4000 CP प्लस profit percent means 20% of CP 4000 is equal to 4000 जस्ताओ देशते 20% of 4000 निकालनों बहुए बने यो 8 से आयालच रह 4000 मा आठ से जोड़े वे 4800 बहुए बहुए दा अब आमे की कर सहों यो दुविटे SP लाए बराबर देखाए जिन सहों सो 4x by 5 बराबर 4,087 यो 4 ले 48 लाइक दाहिरी बार पुटतक, 12 इंटो 5, 60 बयाल सो x को बयाल सा आम्रो 6,000 बयाल सा रुपीज 6,000 बनीगो के रहिशा आम्रो माथ प्राइज रहिश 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 हमली यो कुईचन लाइ, लाइक है सोल्व गरनीओ, रिलेशन्स बनाउनुस थेस बजाड़ी के इजी बयाल सा पुषिन सोल्व गरना हिना, सुरुमा हेरदारी कंप्लिकेट लाइचा, तर रिलेशन बनाया रा बुजे बुजी, इट्स वरिश्मल लाइता, Q6. एक जना पसले ले एवटा कॉलम् 10% छूट दिये रबेजदा रू 8 नाफा गरेचा सो एसमा हमलाई discount को percentage दिये कुछा 10% नाफा चाई हमरो रुपया मा दिये कुछा 8 रुपीज बने र यदी उसले छूट न दिये को भए उसलाई रू 20 नाफा होंतियो सो छूट न दिये को भए उसलाई रू 20 नाफा होंतियो मतलब यदी उसले discount 0 राहे को भए उसको नाफा बने को रुपीज 20 होंतियो बनना खोजिको तेस भए बिक्रे मुल्ले मतलब selling price कती होला बने र क्वेशन ले सोद्दे साई तर लमानो mark price वने कोच साई हमरो X हो तेस पसाड़ी discount percentage 10 परसेंटेज सा अब आमी selling price निकालना सक्साँ X minus 10 percentage of X गरेर यहला है simplify गरनुवाला है 9X by 10 आयाल साई हो तेस पसाड़ी profit दिये को सामला है rupees 8 बनेर दियेको सा और SP रो profit दियेको सा वने आमी CP निकालना सक्साँ SP minus profit गरेर 9X by 10 minus 8 यह साई हमरो CP पर फरस्ट कंडिशन सरुको यूज गररा हमले यह निकालने में तर अब सेकेंड केस मा गई रहा है माक price पुनह X ने सा अब यह दी तपहले discount लाई 0 राखनु भाहा है सा मतलब discount ने दिनू भाहा को साईना बने selling price बने को mark price बरावर ने भाहाल सा मतलब त्यो बनी X भाहाल सा रह यो अवस्ता मत बाला कती नाफा बहे को सा rupees 20 20 बीस रुपया बहे को सा रह यह दी हमले यो दुलटागो यूज गररा cost price निकालने हो बने SP minus profit X minus 20 हुना आउसा है त कोईले बनी तबाईले एवटेई चीज मा convert गरेरा बल्ल इक्वेट गरना पाऊनोंच सो हामले याने र CP निगालनों कारंटे यो दुई टे कंडिशन्स वड़ा सेम CP सम्मा पुगाउने र बस्तु को क्रय मुल्येता कुने अवस्तामा चेंज हुदेना तेसले CP लाए अवा हामी इक्वेट गरना सक्साँ है त सो फर्स्ट कंडिशन वड़ा आयको CP हो 9x by 10 minus 8 रो दोसरो कंडिशन वड़ा आयको CP की होता x minus 20 हो है त SP अलगलग सा किना मने पहलो वाला मत बाले छूट दिनु भाहा सा दोसरो मा दिनु भाहा सा है न तर कोस्ट प्राइस दोईटेको सेम रहान साइदा सो CP सम्मा पुरा है रो इक्वेट गरनुको कारंटे हो अब यानि रहा एक्स एक्स लाए एक साइड माल याउनू नंबर नंबर लाए एक साइड माल याउनू सो यो 9x by 10 लाए एता लोगी राच्वामी x-9x by 10 बायाल सा बराबबर यो-20 लाए एता लेयर जोड़ दिने हो सो-8 प्लस 20 बायता यो टोटल आयाल सा हमरो 10x-9x करता है री x by 10 रो एता पट्टि बायाल सा 20 वड़ा 8 करता है रो 12 रोब यो 10 लेता मल्टिप्लाई गरता है री x को वड़्यू 1 से 20 आउंस है त लो यो x को वड़्यू 1 से 20 निकाली सागे वीशी तबायले निकालने वणने को साइ सेलिंग प्राइस हो सेलिंग प्राइस को लागी तबायले यो x को वड़्यू लाए सिंप्लिफाई गरने हो सो 9 इन्टु x मनिको 120 डिबाइड बाइ 10 00 काटे पेची बार इन्टु 9 एक से आठ रोप्या साइ बिक्री मुल्य रहिशा मतलब आमले एक से आठ मां बेचेकार रहिशा महीत Q7 एवटा घडी को अंकित मुल्य रूँ 7-20 थियो मांक प्राइस हामलाई दिएको साथ 7-20 कुने बेक्तिले सोही घडी लगातार 2 वटा छूट पसात रूँ 5-50.80 मा कीनियो येदी पहिलो पटक 10 परसेंट छूट मिलेको रहिशा वने दोसरो छूट को परसेंटेज कती रहेको होला ओके येले की बंदेस बंदारी मांक प्राइस 6-20 येश मां तबहले लगातार 2 वटा छूट पाऊनु भाश पहिला 10 परसेंटेज पाऊनु भाश पच्छी कती पाऊनु भाश त्यो थास है न तर अंती मुल्य चाई तबहले 550.803 भाश वने दोसरो छूट को परसेंटेज कती होला ये आमले निकालने त मां प्राइस 6-20 आफ्टर फस्ट डिसकाउंट पहिलो छूट पची आप्टर फस्ट डिसकाउंट ओफ 10 परसेंटेज पहला चाही तबहले 10 परसेंटेज चूट पाऊनु भाश तो ये दी 10 परसेंटेज चूट पाऊनु भाश वने 1st discounted price छूट पसी को पहिलो जुन प्राइज उन्छा त्यों कती रहे से तर 1st discounted price लेग दिन्चो आमी शॉर्टकट में यह लाए SP1 लेग दिन्चो तबाएगो लागी है 620 माइनस 10% अब 620 तो यह बयाल चाँ 720 माइनस 10% अब 620 वने को बहतर 720 वड बहतर गटाई दिन्चो दोस वड दुई गटियो 8 वह 11 वट साथ गटियो 4 वह 648 वह 148 रुपया भाशा यह 1st discounted price एज पसाड़ी फेरी तबाएज छूट पाऊनु भाशा तर कती पाऊनु भाशा त्यों चाई थास है नाम लाए सो मानों यसमा लेट सेकेंड जुन दोसरो पटक तबाएज डिसकाउंट पाऊनु भाशा तो सेकेंड डिसकाउंट परसेंटेज लाए एक सिनको लागे तबाए सेकेंड डिसकाउंट परसेंटेज पंद्र भाखो भै 15 परसेंट निकाल दियों तर अईले गुलागे आमला थासे ना सो एकस परसेंटेज माने कुन अले गटाई सकी पुची तपाईले त्यो सामान को लागी कती तिर्नो भाच 550.80 सो जुन्यों हमरो सेकेंड वाला वैल्यू आयकोच यो बराबर नहीं कती हुँँच आमरो 550.80 हुँच रो अब यो दुटालाई हल गरे रो तपाईले एकस को वैल्यू निकालने हो सो अल्योली स्टाट गरुआन ये ते कर दिन चुमा रो बनेर चो यो एशतों दिखींच ओन माइनस एकस बाई हन्डरेड बराबर 5550.80 डिवाइड बाई 468 और 1-माइनस एकस बाई हन्डरेड बराबर यो 50.80 लाई 648 लेता भाईले भाग गर दिनु बवय बने 0.85 बने राया अलसा क्यालकुलेटर मा गर नो गला है और यो बाईलाई सिंप्लिफाई गर देशों हामी so 1-0.85 बराबर x by 100 बाया अलसा 1-0.85 बने 0.15 बाया अलसा बराबर x by 100 बाया यो 100 लेता मल्टिप्लाई गर दिनु राया एक्स को वैल्यू 5 राया अलसा मतलब 5 परसेंटेज बने को आमरो दोसरो छूट को परसेंटेज रह साहत मेन को राया अंतिम्मा जुनतपाई यो gp2 निगालने उनुँँछ यो gp2 बने काई तपाईको फायनल मुल्ले हो जो तपाईले तियो सामान को लागी तिरनू भातियो तर प्रश्ण अनुसार तपाईले सामान को लागी 550.803 नुबादयो तेसले SP2 भने कैई त्यों दीएको मुल्ले बराबर हुँचा मेन गुरा त्याने रख्याल गरनो लाएतर Q8. If a commission of 10% is given on the return price, अंकित मुल्ले, of an article, the gain is 20%. If the commission is increased to 20%, what is the gain percent? Q8. So discount percent होएतर त्यों द्यान राखनो लाग अब यसले तपाई easily एसरी solve गरनो शक्नों सा, जस्ते माननो स्मार्ग प्राइसला आमले X इनको लागे 100 सपोस गर दियों, 100 रुपया, X 15 रुपन सपोस गरनो वो रत पाईले यानिर commission या discount दिनुबास, 10% दिनुबास, commission मनेर लेक दिन्चु मह या 10% commission दिनुबास, वने अब शाड़ी तपाई को यानिरा हामलाई profit percentage बराबर 20 percentage दिये को सा, सो अब आमी CP निकालना सक्सा, CP निकालने तरिका होंचा, SP इन्टु 100 डिवाइद बाई 100 प्लस profit को percentage, SP बने को 90 हो, 90 इन्टु 100 डिवाइद बाई 100 प्राइद बाई 100 प्राइद जोडने, मतलब 20 जोडने 1,20, सिंप्लिफाई गरनो 33,34,4,100,25,25,3,75 इसको cost price रहे सा, अब सेकेंड पाट ले किये बंचा बंदारी, येदी तपाईले commission अथवा discount percentage लाई बढ़ाया रो 20 percentage गर दिनु बहाए वने कती प्रतिशत ना फाउंचा, सो mark price सा, ते तिने राखे का सा, हमले 100, तरा commission को percentage बढ़ाया रहा हमले 20 percentage बनाई दियेगा सा, ते सबाई तबाईको अब सेलिंग प्राइज निकालनी हो बने 100, माइनस 20 percentage of 100 बने रहे निकालनु पर सा, रहे सको answer आयाल सा, हमले 80 रुपया आयाल सा, अब CP हामिसांगो अल्रेडी 65 रुपया, तो याने रहे डिफरेंस है रहे 5 रुपया को डिफरेंस है यो 5 रुपया बने को नाफा हो, तो नाफा बने को 5 रुपया को परसेंटेज हमले निकालनु पर्मने सा, तो नाफा डिवाइड बाई CP 75 गुणा 100 हमले गर दिने हो, तो 5 ले 75 रुपया कारदा है रहे 15 परटक गयाल सा, 5 थिया 15 वब, 5 इंटु 20 साइब, तो 20 रुपया 3 बनना ले 6, 2 रुपया 3 परसेंटेज यो हमरो आंसर बहाल साइथा, Q9, एवटा सेल्समैन ले कुल सेल्सको 9 परसेंटेज कमिशन पाउसर, रुप 20,000 बनना बड़ी को सेल्समा एक परसेंटेज बोनस पनी पाउसर, येदि त्यो सेल्समैन को कुल कमाई रुप 68 साइ हुना आयो वने, कुल सेल्स कती गरे को हला, कुल बिक्री कती गरे तो याम परसेंट कमिशन पाउसर, तरह 20,000 बनना बेसी बिक्री करशा वने, तेस पसी एक परसेंटेज बोनस पनी पाउसर, त्यो दुल्टे जोडेर उसको टोटल कमाई बन्सर, येदि उसको कुल कमाई 68 साइ हुना आयो वने, कुल बिक्री उसले कती गरे को होला, सो मानो उसले टोटल सेल्स बन्दिनो, कुल बिक्री उसले, X बराबर गरेगो चा बने र बुजनो सा, येन्या, रुख X बराबर को requires बिक्री उसले गरेो, अब तब एले सरी बुजनी हो कि, ये X बने को, जत्यू पनी उन शक्सा आईना, 50,000, 30,000, एक लाग, जत्यू पनी उन शक्सा, सो यो X को एक हिस्सा बनेगो रुपीज 20,000 हो तेसो वह बहुच यो कती बन्दायरी X-20,000 बाकी रहेगो बनेगो X-20,000 होंच यो और को हिस्सा हो अब यो पोहलो वाला जुन 20,000 सा यसमा उसले 9% कमिशन पाऊँच रो दोसरो वाला जुन हिस्सा चा एक परसेंटेज बोनस पाऊँच रो यो दुरिटा लाए जोडे रो उसको कुल रकम होंच 68 साए ये सरी ने हमले सॉल्व गरने हो तो हमले क्ये लेगने हो बन्दारी 9% आफ 20,000 तेस पसाडी एक परसेंटेज आफ अब अब बहुचे को बहुचे को निकालना पोलागी कुल सेल वटा 20,000 लाए गटाई दिनू परसे तपाईले बराबर 68 साए होना आयको अब इसला हॉल गरने साए ता 9% आफ 20,000 निकालने हो बने बिसी पसाडी को दुरिटा जिरो ला अटाए रा 200 इन्टु नौ गर दाहरी 68 साए बहुचे प्लस साएन एक परसेंटेज वनिको एक बाई साए हो औनी एकस माइनस 20,000 यानिरो जस्ता हो देस तई इस इकोल टू और 68 साए यानिरो सामिसंग अब यो 68 साए ला उतालोगे रो गटाऊनूस सो एक बाई साए एकस माइनस 20,000 बराबर 68 वट अठार गटि वसी 5000 बहुचे अब यो 100 ले येता मल्टिप्लाइ गरनू सो एकस माइनस 20,000 बराबर 5000 इंटू 100 गरदीने हो बने वसी यो बयाल चाए 5 लाक रत्यस पसाड़ी यो 20,000 ले लोगे रोगता जोड दिनू सो यो बयाल साम्रो 5,20,000 बने रहा भयाल साइता सो उसले कुल बिक्री गरे को रहे सा 5,20,000 को 20,000 सम्मा उसले 9 परसेंटेज कमिशन कमायो रत्यस पसी जुन एकस्ट्रा 5 लाक बचे को सा तेसको 1 परसेंटेज बोनस पनी पायो तेवा दू इटालाई जोडेर और 60,000 रुपया होन साइता ओकी यू वीडियो को लास्ट क्वेशन एवटा बेक्ति ले एवटा टीवी सेट बिक्री गरे पापत 10 परसेंटेज कमिशन पायो सा एवटा टीवी बिक्री गरे वने 10 परसेंटेज हरेक टीवी सेट को मुल्ले 20,000 परसे एवटा टीवी सेट बिक्री गरे वने उसले कती कमिशन कमायो होला वनेर क्वेशन ने सोद्देश हैता अब एवटा टीवी सेट एवटा टीवी सेट येदी उसले बिक्री गरे वने 10 परसेंटेज कमिशन पाउस तेसवाई 25 टीवी सेट बीक्री गर्दा हेरी उसले 10% इंटु 25 बराबर धाईसे परसेंटेज कमिशन कमायो योटा टीवी सेट को मुल्य उसको रहेचा रू 20,000 रहेचा तेसवाई तबाईले टोटल निकालनों पर सा टोटल कमिशन कती कमाया मनेरा सो टोटल कमिशन उसले पायको चा 10% of 20,000 गर्देव तबायको आंसर आयाल चाईत चो योकती उन्च 250 by 100 गुणा यानिरा आमले 20,000 गर्देव जीरो जीरो काट्टेव बराबर 250 गुणा दुई गर्नेवने 500 ये बयाले रपसाडी दोटा जीरो आजाचा मतलब रुपीज 50,000 50,000 उसको टोटल कमिशन रहेश अब एसला हमी एसरी पनी गर्ना सथ्यों एवटा टीवी को मुल्य कोश्ट प्राइज आमलाई दीएगोचा 20,000 25 वटा टीवी को कोश्ट प्राइज हमी निकालना सथ्यों 20,000 इंटु 25 गरेर रा अत्तपाई कमिशन पाई राखना भाँचा 10 पर्सेंट सो टोटल कमिशन निकालना सखनोंच टोटल कमिशन 10 पर्सेंटेज ओफ यो रकम आमले निकालना पोड़चा 25 दुनी 50 बयालचा रत्तेश पचाड़ी यानिर बांकी 480 अज़चान सो यो टोटल 5 लाग भाई आलचा सो 10 पर्सेंट ओफ 5 लाग निकालने वहने ठाक के तपाईगो 50,000 रुपया आउसा योड़े कुरा हो सेम आगाड़ी जस्ते आउसा है ताईओ आसे गारो क्वेशन भाई न कमिशन मा तेट्ती गारो क्वेशन पनी उनना अलिक देट डिसकांट वाला क्वेशन सरु तफ उन्चन कमिशन मा बेसिकली आमली सिखने मनेगो एती ने वाईत ला यो वीडियो मा एती ने होप एसमा डिसकास गरेको क्वेशन सरु तपाईला मान परेगो होला यतियो वीटियो मन बरेगो सापने लाइक रख शेर पक्योबीने गरनु सर मेरो यूटीब चानल मैठएडिक्षानला ये शब्सक्राइब गरनो साइं ना भूनु वाला मेश ते युस्वू वीटियू साभाई गो लागी लेर ताम आओदे गरनी सू और लेको लागा बढ़ा आजु तो, थांसू, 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 थांसू.